जैसा कि हम सभी को पता है कि अगर इंडिया में फेस्टिकल का टाइम चल रहा और इस टाइम पर हर को ही चाहता है कि उसको जादा से जादा ओर्डर आए तो इसमें मैं आज आपकी हेल्प करने आला हूँ कि आज के वीडियो में आपको तीरे से टिप्स बताने आला हूँ इसो के बार में especially जिससे कि आप अपनी sales को 2x से 3x तक कर सकते हो तो अगर आप इसके बार में जाना चाहते हो तो वीडियो को ध्यान से लेखना और एंड तक देखना ताकि आप उसको समझ सको और अच्छे से अपलाए करके अपनी sales को increase कर सको और आप इसे और वीडियो दे e-commerce related, online business related तो अभी चाहिए चानल को subscribe करिए तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों इंडिया में दिवाली का time सबसे peak होता है demand का इस time पे सबसे ज़्यादा products बिखते हैं चाहे वो grocery हो, clothing हो, gadgets हो, हर किसी product के demand होती है तो इस time पे आप जितना ज़्यादा effort डालोगे उतना ही ज़्यादा आपका business grow होता है तो इसके लिए आज मैं आपके लिए एक ऐसा वीडियो लेकिया आगया हूँ especially measures suppliers के लिए जिसमें आपको तीन ऐसे tips बताने आला हूँ जिसका use करके आपने sales को 2-3x तक कर सकते हो तो वीडियो को ध्यान से देखना ताकि आपको चीजे समझ में आ सके और इसको आप सही से apply कर सको तो बिल्कुल भी time waste नहीं करते हैं सीधा start करते है tip number one की साथ जैसा कि दूस्तों आप सबको बता है कि इस time पर लोग bulk buying करते हैं चाहे clothing की bulk buying हो चाहे grocery की buying हो चाहे आप gadgets की buying करो जो एक आदमी खरीदने वाला है उसकी जगो पर दो खरीता है तीन खरीता है चार खरीता है यह सोचके कि यह festival का time में हम जादा खरी लेते हैं फिर इसको साल इसमें आप combos बना सकते हो और literally combos आपको ऐसे नहीं बनाने है कि pack of 2, pack of 3, pack of 4 ऐसा नहीं बनाने है आपको आपको क्या करना है तो इस time पर थोड़ा दिमाग से खिलना है customer के आपको क्या करना है ऐसे combos बनाने है जिसमें कि आपको यह बताने है कि अगर आप यह दो purchase करते हो तो यह दो free है ठीक है आप images में दिखा सकते हो सीधी से बात है में आपको कोई ऐसा additional feature नहीं मलता बर आप थोड़ा बहुत दिमाग लगा कि images में यह चीज़ एडिट कर सकते हो कि अगर आप यह दो bedsheet खरीते हो तो दो bedsheet free है अगर आप यह दो t-shirt खरीत हो तो तीसरी t-shirt free है फिर कोई और shorts free है joggers free ऐसे आप combos बना सकते हो तो इससे होता क्या है कि जबी भी कोई customer आपके listing देखता है तो उसको free वाला word देख जाता है जिसकी वैसे वह आपके listing के अंदर जाता है और वहाँ पर उसके purchase करने के chances काफी हद तक बढ़ जाते हैं तो इसके लिए आपको ध् जनवरी तक भी चलता है तो इसके लिए आपको यह नहीं सुछना है कि यार मैं दस दिन के लिए क्यों इतना effort डालू क्योंकि यह जो season है काफी लंबा जाने वाला है तो इसके लिए आपको try करने हैं कि जो combos possible है जो आप combos बना सकते हो गिफ्ट हैंपर बना सकते हो वैसे इसके लिए आप भी कुछ ऐसा कर सकते हो आप भी अपना थोड़ा बहुत दिमाग लगा सकते हो और फिर वहां से अपनी sales को increase कर सकते हो और अच्छेगा से ओर ले सकते हो इसमें एक important point यह भी है कि जाए भी आप प्रोड़क कॉम्बो में बेजते हो तो उसमें आपको और benefits होते हैं for example अगर आप एक single single product भेजोगा अगर वो return आएगा तो तीन प्रोड़क का आपको तीन बार return चार्ज लगेगा बट अगर इनकिस अगर किसने combo खरीदा उसको product पसंद नहीं आ रहा और वो उसको return करता है तो आपको एक बार ही return चार्ज लगता है दूसरी चीज़ इसे होते है कि जबी आप combo में भेजते हो तो आप product सस्ता दे सकते हो क्योंकि आपका एक बार में तीन product भी रहा है तो इसके लिए आप उसको सस्ता भी दे सकते हो तो customer का भी फायदा हो जाता है और आपका भी फायदा हो जाता है तो इसके लिए combos बनाने से बहुत सारे benefit इस इस पर जाओंगा ठीक है अब बहुत सारे आप में से लोग होंगे जो मुझे बोले हैं कि यार इधर तो कुछ भी हम 5 रुपय डालेंगे तो 2 रुपय दिखाता है दस रुप डालेंगे तो 5 रुपय दिखाता है मैं आपको क्या बोल रहा हूँ कि आपको सारे प्राइसिंग एकसेप नहीं करने बिलकुल भी नहीं करने कि अगर आप इसनके इसाफ से चलोगे तो हमेशा आपका लॉस होगा कौनसे प्राइसिंग एकसेप करने यह भी एक ट् नहीं करेंगे तो हमेशा फैपली घ्रिया ओं पर गच्ा क्राइसिंग आंगा सामने इससाप करने खोंपटी आयूग तो यहां पर मुझे दिख जाएगा कि सामने वाला क्या प्राइसे ऐक सoldे तो आप देख सकते हैं कि मुझे आपको accept price करना है इसके बाद भी एक बहुत important चीज़ है अब मेशो क्या करता है मालू में कि आपको accept price करवाने के शकर में आपका जो wrong defective price है वो बहुत ज़ादा कम कर देता है तो इस तीज को आपको ध्यान में रखना है कि आपने ये price तो accept किया ही है ठीक है 120 वाला लेकिन wrong defective buy में भी जो purchase होगा customer जो purchase करेगा उसमें मेरे settlement में बहुत ज़ादा फरक नहीं पड़ेगा मेरे main price से तो ये चीज़ आपको थोड़ा दिमाग लगा के चलना है कि जब भी आप price accept कर रहे हो तो आपको सीधा directly जाके accept accept पे क्लिक नहीं करना है थोड़ा सा समझना है कि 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 इस टाइब की pricing है क्या मेरा competitor वो price में बेच रहा है तो क्या मैं उससे compete कर सकता हूँ अगर मैं compete कर सकता हूँ तो मुझे wrong defective price क्या रख सकता हूँ वो भी चीज़ आपको देखनी है तो इससे क्या होगा ना कि एक तो पहली बात आप competitor से जीत जाओगे pricing में दूसरी चीज़ इससे होई कि अगर आपने wrong defective price सही से चेक करके एक दो रुपे ही कम डाले है तो अगर आपका product wrong defective price में भी बिखता है तो आपके settlement में बहुत जादा फरक नहीं आएगा तो इससे बहुत बड़ा benefit हो सकता है आपको तो इसके लिए pricing accept करनी है लेकिन सारी नहीं करनी है वही क पड़ सकता है और इससे आप literally जो top competitor है उनसे compete कर सकते हो pricing के मामले में ठीक है तो यह बहुत important चीज़ है मैं यह नहीं बोला कि सारे accept करो लेकिन सही से accept करोगे तो बहुत जादा benefit आपको मिल सकता है ठीक है तीसरी चीज़ I think मैं यह चीज़ पहले भी आपको बता चुका हू कि मेशो में दो टाइब की चीज़े होती है पहली चीज़ यह है कि अगर आप MRP हाई रखते हों तो आपको हमेशा customer को free shipping दिखाया जाता है यह बहुत ही benefit वाली चीज़ है कि free shipping दिखाता है तो customer को लगता है मुझे shipping charge नहीं पर करना है और customer खरीद लेता है बहुत बार क्या shipping रखी है तो सीधी सी बात है मेशो उसमे shipping charge अड़ करके customer को दिखाएगा तो for example अगर आपने 120 रूपी का price रखाया तो वो automatically 190 या 200 हो के customer को दिखता है तो short by low price में आपका listing दिखने के chances बहुत कम हो जाते हैं आपको free shipping वाली listing तो करनी है लेकिन साथ साथ में आपको एक low MRP व अभी भी free shipping में नहीं दिखाता प्लस shipping में दिखाता है तो for example अगर ऐसा customer मैं आपका product देख रहा हूं तो मुझे 100 रूपीज प्लस 70 रूपीज या प्लस 80 रूपीज उसके उपर shipping दिखाएगा लेकिन अब आप बोलो कि कौन बंदा है जो shipping extra पर करके product खरीदेगा लेकिन इ shipping तो आड़ नहीं कर रहा तो उसमें shipping charge आड़ नहीं होता 100 रूपीज दिखाता है और आपका जो free shipping वाला प्लाटफॉर्म्स जैसा नहीं है वहाँ पे आपका store वाला एक option आपको मिल जाता है तो for example suppose करो आपने कोई एक listing है इसमें आपने low price डाला हूँ है low MRP डाला हूँ है वहाँ पे आपका customer गया और उसने नीचे जाके आपका view store किया तो उससे ये होगा कि भले हो सकता है कि आपका वह वाला product ना भी के लेकिन आपके बाकी products वह customer देख सकता है और हो सकता है कि वह से कुछ purchase कर ले बहुत चोटी चोटी चीज़े है बट इससे बहुत ज्यादा impact परता है अगर suppose को ऐसे आपने 5 या 10 listing भी कर दी जहां पे आपने low MRP रखा और वहां से आपके visibility आ रही है लोग आपके store पे visit कर रहे है और वहां से आपको 10-15-20 order भी आ रहे है तो आपका क्या नुकसान हो रहा है कुछ भी नुकसान नहीं है और free में सारी चीज़ हो रही है कोई भी पैसा आपको नहीं डालने आप वही चीज़ कर रहे हो जो आप पहले कर रहे थे बस आपको एक की जगह दो लिस्टिंग करने है एक free shipping वाली और एक अपला shipping वाली तो इससे बहुत ब पता था कि मैं आपको तीन टिप्स बताने हो लेकिन इसके साथ में आपके लिए एक surprise है एक bonus टिप जो आपको में इस वीडियो में देने वाला हूँ वो यह है और यह I think मैंने last festival season में भी दिया था कि जभी भी आप में डील करते हो most of the sellers जो में डील करते है या तो वो बिना फेस्टिगल में डिमांड में रहता है तो आप उसको लो उसकी listening कर दो और उसको बेचना शुरू कर दो कुछ time के लिए आपको बहुत जादा inventory नहीं रखनी है आपको supplier से सही से बात करनी है उसी के हिसाब से inventory arrange करनी है और उसको list करना है इससे क्या होगा एक तो आपका वो product बिकेगा साथ साथ में वो product बिकने के साथ साथ आपके बाकी product की visibility बहुत अत्तक बढ़ सकती है तो इसके लिए आपको यह करना है कि जो भी फेस्टिगल आ रहा है और उसके बात Christmas भी आने वाल है और भी वीच में तीन चार फेस्टिगल है तो उसमें आप benefit ले सकते हो जो बिक रहा है दो तीन हफते जो भी फेस्टिगल है उसके दो तीन हफते पहले चार हफते पहले से उसको ले के आ जाओ ताकि पीक टाइम पर अपको अच्छा घासा और आप अपने बिजनस को गुरू कर सको अर अल्टिमेटली अपना सेल्स की इन ग्रीज कर सको तो यह इस वीडियो को लाइक कर दिए अगर आपका कोई भी टाउट है वीडियो से लेटेड या फिर मेंशोर से लेटेड तो आप कमेंट करके लिख सकते हैं और अगर आप चाहते हो कि इस फेस्टिगल सीजन हम आपकी हेल्प कर आपके बिजनस को ग्रो करने में आपकी अकाउं झाल